अस्सलाम वालेकुम and welcome to Motivational Skills By Sufi Shar. जैसा कि कुछ टाइम पहले Govt of Sindh ने अनाउंसमेंट की थी कि एक टेस्ट ली जाएगी जो कि जनरल टेस्ट होगी, उनकी तीन कैटेगरीज होंगी, यानी मैट्रिक बेस पर, इंटर बेस पर और ग्रेजुएशन बेसिस पर। वो जो टेस्ट कंडक्ट की जाएगी आईबीए की तरफ से की जाएगी, यानी जो टेस्ट कंडक्ट करेगा इदारा वो एसटीएस वाले आईबीए वाले करेंगे। उसके लिए उन्होंने कहा था फाइव ग्रेड से लेकर फिफ्टीन ग्रेड तक वो कोई भी जॉब्स गवर्नमेंट की आएंगी, यानी उनमें उन्होंने वाज़ेह नहीं किया है कौन कौन सी होंगी, जो भी उन्होंने आगे चल के वो क्राइटेरिया बताएंगे कोई किस किस डिपार्टमेंट में जो होंगी जॉब्स होंगी वो उसमें अनाउंस करेंगे। उसके लिए जो है एक ही टेस्ट ली जाएगी, यानी एक जनरल टेस्ट होगी जो कि आईबीए लेगा, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, वो टेस्ट जिसके जिसने वो टेस्ट पास की होगी उन्हीं को जो है वो उन बेसिस पर इंटरव्यू लेकर उनको अपॉइंट किया जाएगा, यानी जिनकी टॉप मार्क्स होंगे और इंटरव्यू के बुनियाद पर उनको जो है अपॉइंटमेंट किया जाएगा। आज उनका क्या हुआ है, एसटीएस वालों ने क्या किया है, sample paper of screening test against various vacant positions from BPS five to fifteen in the Government of Sindh, यानी जो Govt of Sindh की फाइव ग्रेड से लेकर फिफ्टीन ग्रेड तक जो मुख्तलिफ आसामी आएंगी, यानी जॉब्स आएंगी जो मुख्तलिफ इदारों में जगहें खाली होंगी, उनकी एक ही स्क्रीनिंग टेस्ट ली जाएगी। आज Sample Paper उन्होंने अनाउंस किया है, आए तो उसको देखते हैं कौन सा है। आप इसको जैसे ही खोलेंगे, क्लिक करेंगे तो आपके पास तीन ऑप्शन आ जाएंगे, यानी ग्रेजुएशन कैटेगरी, इंटर कैटेगरी और मैट्रिकुलेशन कैटेगरी। अब तीनों का Sample Paper अलग अलग आया है, यानी जो पब्लिश हुई है अठारह तारीख को उन्होंने पब्लिश कर दिया है। मैंने ये पहले ही डाउनलोड कर, कर दिए हैं, आए तो उनको देखते हैं। ये Sample Paper जो है सखर आईबीए टेस्टिंग सर्विस की जानिब से अनाउंस किया गया है, जिसमें बताया जा रहा है sample test paper for screening test for BPS five to BPS fifteen matriculation category, यानी जिनकी मैट्रिक है, जिनका डिग्री यानी मैट्रिक की है, वो इस पे अप्लाई कर रहे हैं, उनका Sample Paper क्या होगा और उनका जो सिलेबस कौन सा आएगा। अब इसमें हम देख रहे हैं पार्ट वन में बताया जा रहा है कि इंग्लिश है, इंग्लिश के फोर्टी क्वेश्चन आएंगे। पार्ट टू में मैथमेटिक्स है, उसके ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे। पार्ट थ्री में है जनरल नॉलेज, उसके फोर्टी क्वेश्चन आएंगे। आगे आते हैं, अब पार्ट वन में इन्होंने इंग्लिश दिया है। इंग्लिश में क्या है, पैसेज दिया हुआ है, ठीक है। पैसेज में से आपको स्टडी करनी होगी, रीडिंग करनी होगी, उसमें से ही सवाल आते हैं, उनमें से आपको आइडेंटिफाई करने होंगे, ठीक है, यानी कॉम्प्रीहेंशन रीडिंग होती है। उसके बाद वर्ड मीनिंग, वर्ड सिनोनिम आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आ रहा है स्पेलिंग चेक, उसके फाइव क्वेश्चंस आएंगे। एरर डिटेक्शन के फाइव क्वेश्चंस आएंगे। प्रेपोजिशन के फाइव क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। उसके बाद है सेंटेंस स्ट्रक्चर, उसके फाइव क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद है पार्ट टू मैथमेटिक्स। अब मैथमेटिक्स के आपके पास जो सवाल आएंगे वो ट्वेंटी आ जाएंगे। अब ये है एक सवाल दिया हुआ है मैथ का, तकरीबन मैं कोशिश करूंगा जो मैथ का सिलेबस है हमने तकरीबन पहले ये करवाए हुए हैं, तकरीबन फोर क्लास से एट क्लास तक काफ़ी टॉपिक मैंने करवाए हुए हैं। अगर आप लोग हमारे page Motivational Skills By Sufi Shar पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली अपडेट्स आप तक मौसूल हो सके। ये सारे जो लेक्चर हैं क्लास थ्री से लेकर क्लास मैट्रिक तक काफ़ी टॉपिक्स हमने करवाए हुए हैं क्लास वाइज। आप हमारे पेज पर जाके प्ले लिस्ट को फॉलो करेंगे, हर क्लास के सब्जेक्ट वाइज हमने टॉपिक्स वहाँ पे लेक्चर अवेलेबल है, आप लोग वहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। और साइंस क्लास फोर से लेकर क्लास एट तक कंप्लीट हमारे पास अवेलेबल है और मैथ और कंप्यूटर के भी काफ़ी टॉपिक्स हमारे पास अवेलेबल हैं, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। जो जो तकरीबन Sample Paper में सवाल आए हैं इन टाइप्स के मैंने सारे सवाल एक्सप्लेन करवाए हुए हैं और उनके एग्जाम्पल भी करवाए हुए हैं। अब पार्ट थ्री पर आ रहे हैं जनरल नॉलेज। अब जनरल नॉलेज के आपके पास क्वेश्चन आ जाएंगे फिफ्टीन, ठीक है। उसके बाद एवरीडे साइंस, एवरीडे साइंस के दस क्वेश्चन आ जाएंगे। उसके बाद इस्लामियात पाकिस्तान स्टडी, उसके पाँच क्वेश्चन आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर आ रहा है, कंप्यूटर के पाँच क्वेश्चन आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। अब आ रहे हैं जो इंटरमीडिएट का जो सिलेबस है उसका देख रहे हैं, यानी जो सखर आई बी वालों ने इंटर बेस का दिया हुआ है। Sample paper test paper for screening test for B P S five to fifteen intermediate category. अब इंटरमीडिएट के लिए Sample Paper तकरीबन सेम ही चीज़ें हैं, यानी कैटेगरी जो उन्होंने बताई हुई है, पोर्शन जो बताए बनाए हुए हैं वो सेम ही है। इंग्लिश के फोर्टी क्वेश्चन हैं, मैथमेटिक्स के ट्वेंटी क्वेश्चन हैं और जनरल नॉलेज के फोर्टी क्वेश्चन हैं। यानी जनरल नॉलेज में उन्होंने पोर्शन बनाए हुए हैं कि इस्लामियात भी उन्होंने दी हुई है और कंप्यूटर भी दिया हुआ है, जनरल नॉलेज भी दी हुई है और साइंस भी दी हुई है, ठीक है। अब पार्ट वन है इंग्लिश के, इंग्लिश में पैसेज दिया हुआ है, यानी कंप्रीहेंशन रीडिंग दी है, उसको रीडिंग करके उसके आपको आंसर देने हैं, ठीक है। उसके बाद आ रहे हैं सिनोनियम्स एंटोनियम्स आ रहे हैं, उनको आप देखेंगे, ठीक है। उसके बाद आ रहा है स्पेलिंग चेक, उसके बाद आ रहा है एरर डिटेक्शन, उसके बाद आ रहा है यूज ऑफ प्रेपोजिशन, उसके बाद आ रहा है सेंटेंस स्ट्रक्चर और उसके बाद आ रहा है मैथमेटिक्स। अब ये इस टाइप के सवाल मैंने आपको पहले ही बताया, मैथमेटिक्स के तकरीबन सवाल मैंने करवाए हुए हैं, वहाँ से आप लोग लेक्चर क्लास थ्री से लेकर क्लास मैट्रिक तक काफ़ी टॉपिक्स अवेलेबल हैं, वहाँ से आप लोग फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। पार्ट थ्री है जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज में से करंट अफेयर्स, वर्ल्ड नॉलेज, उसके पंद्रह सवाल आएंगे, ठीक है। उसके बाद आ रहा है एवरीडे साइंस, उसके आपके पास दस सवाल आएंगे। उसके बाद है इस्लामियात पाकिस्तान स्टडी, उसके पाँच सवाल आएंगे, ठीक है। अब उसके बाद आ रहा है कंप्यूटर, जिसके पाँच सवाल आ जाएंगे। यानी शॉर्टकट कीज़ वगैरह मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, वीडियो अवेलेबल हैं। आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि हमने P S T J S T के काफ़ी जो लेक्चर्स हुए थे वो हमने करवाए हुए थे, उनमें से ये तकरीबन टॉपिक्स मिल रहे हैं, सेम टॉपिक्स हैं, तकरीबन सेम चीज़ें हैं, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। उसके बाद आ रहा है sample test paper graduation category, यानी जिसकी ग्रेजुएशन है फोर्टीन ईयर या सिक्सटीन ईयर एजुकेशन है, उनके लिए ये Sample Paper है और सिलेबस दिया हुआ है, ठीक है। अब उसको देख रहे हैं कि इंग्लिश में फोर्टी क्वेश्चन यानी सेम दिया हुआ है, मैथमेटिक्स के ट्वेंटी क्वेश्चन और जनरल नॉलेज के फोर्टी क्वेश्चन, यानी सेम चीज़ें हैं। अब आते हैं नंबर वन पे, यानी पार्ट वन पर इंग्लिश है, पैसेज रीडिंग है। इसमें क्या है, कॉम्प्रिहेंशन रीडिंग है, आपको पैसेज की रीडिंग करनी होगी, उसी पैसेज में से आपको नीचे सवाल दिए गए हैं, उनमें से आपको आइडेंटिफाई करने होंगे कि पैसेज के हिसाब से कौन से सही जवाब आते हैं। उसके बाद नीचे आ रहा है meaning of synonym and antonyms, यानी वर्ड सिनोनियम एंटोनियम्स वगैरह आपके पास आ जा रहे हैं। उसके बाद आ रहा है एंटोनियम्स, स्पेल चेकिंग, ठीक है, एरर डिटेक्शन आ रहा है आपके पास, यूज ऑफ प्रीपोजिशन आपके पास आ जा रहा है, सेंटेंस स्ट्रक्चर आ रहा है, उसके बाद आ रहा है पार्ट टू मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे। हमारे page Motivational Skills By Sufi Shar पर अवेलेबल हैं, वहाँ से आप लोग गाइडलाइंस हेल्प हासिल कर सकते हैं। अब नीचे रहा है पार्ट थ्री जनरल नॉलेज, जिसमें आ रहा है करंट अफेयर्स, वर्ल्ड नॉलेज, उसके पंद्रह सवाल आएंगे। ठीक है, एवरीडे साइंस उसके दस सवाल आएंगे। अब उसके बाद आ रहा है इस्लामियात पाकिस्तान स्टडी, जिसके पाँच सवाल आएंगे। ठीक है, अब उसके बाद आ रहा है कंप्यूटर, ये कंप्यूटर का सवाल दिया हुआ है, यानी इसमें फार्मूले वगैरह, यानी आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए, जो कि आपकी तकरीबन मैट्रिक की लेवल या सिक्स क्लास या नाइन्थ क्लास के बुक्स को ज़रूर फॉलो करेंगे तो ये सारी चीज़ें उसमें अवेलेबल हैं, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी। इसमें मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा, जो टॉपिक्स नए टॉपिक आएंगे तो मैं उसको एक्सप्लेन करवाने की बहुत कोशिश करूंगा। जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा तो मैं कंप्यूटर और मैथमेटिक्स की कोशिश करूंगा। कोई काफ़ी लेक्चर मैंने मैथमेटिक्स के करवाए हुए हैं, बाकी जो अक्सर कुछ नए टॉपिक्स होंगे या कुछ मर्ज टॉपिक होंगे तो उनकी मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूं, और साइंस के भी कोशिश करेंगे तो कुछ आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। जैसे जैसे हमें टाइम मिलेगा मुख्तलिफ टॉपिक्स पर आप लोगों के साथ डिस्कस करते रहेंगे। उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। अगर आप हमारे page Motivational Skills By Sufi Shar पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली अपडेट्स आप तक मौसूल हो सके। आप अपनी राय फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching. Remember us in your prayers.